अम्रित पाल दे सरेंडर ते जत्हदार अकाल तक्त दा ब्यान सरेंडर दियां चर्चामानों दस्याद चूठियां खबरा पुल्स ते वी वर्दे नजर आई जत्हदार अकाल तक बीते दिनी तक्त सीडी दमदमा सहब तलवंडी साबो दे विखे विशेश इकतरता अकाल तक्त दे जत्हदार ग्यानी हर्पीट सिंग दे वनों सद्धी गीसी दिसे जान्दा है कि इस मौके पतरकारां दा एकाठ विखन नों मिलया अते इसे मौके ही संगतानों संबोधन कारदयाओ है जत्हदार अकाल तक्त पंजाब पुल्स ते सरकार थे वी वर्दे होई नजर आईने इस दिनाल ही उननाने कहाई कि अमरित पाल दे नामदा डर फ अकाल तक्त अते इस मौके थे उननाने सरकार नों एवी किहा है कि उजल्द तो जल्द सक्ती दिनाल एक पुल्स एथों हटा लें अते इस सब देव चाले मीडिया दिनाल गाल बात कर दिया हुया उननने अमरित पाल दे सरेंडर करन वाली गल्त वी आपना सपश्टी करन द है क्योंकि 14 अपरेल को यहां पे बहुत बड़ा इवेंट खाल सा साजना दिविस होता है लागों की तदाद में सिख संगज हो आती है कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं भावना जो है सिखों के मन में जो है यह बात डालने का जतन किया जा रहा है कि यहां महौर ठीक नहीं है जब है कि जथे दर अकाल तक्ते दे वल्नों मुर्तों 14 अपरेल नों खाल सा साजना दिवस दे मौके ते सिरी दमदमा सहब दे विखे पारी इकट की ते जानवास दे संक्ता नों सद्दा दिता गयाई जिकरियों है कि इस मौके जथे दर अकाल तक्त ने SGPC दे नार्वी अपनी निराशा जाहिर किती है उना दा क्याना सी कि खन्ना पुलिस दे वनों बीते दिनी जो चंडे दखाए गए सान ओंगलत रूप दे विच पेश किते गए संजिस दे उते SGPC दे वनों कारवाई किती जानी चाहिए बचिना दो जुकसीर पुलर्दी रपोर्ट चड़ी कला टाइम टीवी